़ए कि यह जो होती है फो स्पेशल पर्पस के लिए होते हैं स्पेसिफिक कि यह जो वीडियो है। आपकी नग्सट चप्र के लिए इवन प्रिवेस चैप्टर की नॉलिज लेने के लिए ये वीडियो बहुत जादा इंपोर्टेंट और यहां से 15-20 नंबर तो अराम से आएंगे याएंगे चलिए बढ़ें आगे नेक्स्ट चैप्टर की उपर चैप्टर नंबर है हमारा 3 इसका नाम है टाइप ओफ आउडिट के कितने टाइप हैं उसके बारे में डिसकस करेंगे चैप्टर नंबर 3 है। बट इससे पेले हम थोड़ा सा री विजन करते हैं, जो हमने प्रिवेस चैप्टर के नंदर हमने पढ़ा था कि ओड़ीट होते Vasilias, चैप्टर पूरा पूरा चैप्टर पूरे पूरे यह पूरे पूरे चैप्टर जो है आपको एक एक वीडियो के इंदर प्रवाइड के जा रहे हैं और एफेम का भी चैप्टर नमबर थ्री टाइप ओफ ओडिट ऑडिट क्या होता है सबसे पहले आप यह बताईए ओडिट क्या होता है कि जो बुक ओफ अकाउंट होती है उसके अंदर जो जो एंटरी लिखी हुए जो जो ट्रैंजेक्शन की हुई है उनके बारे में पता लगाना कि वो ट्र कोमेंट हो गया है अज अधर दिटेल से उसके हैं लिए रप्रॉपर नॉलीज होनी च्या ठीक है दूसरी में बात क्या थी कि आट साथ हमारा में कृत met क्रतव्य क्या था कि हमें डीट्यक्ट करना है डिटेक्ट अस्ट जो भी हमारे पास प्रोट है Transactions का अंदर जो भी हमारे पास अर्य पर है यह पिरह का है उन सभी को क्या करना क्लेक्ट करना यह देखना यह एंगि यह जो है वैलिड यह वैसे लूश कारण है lack of knowledge के कारण है विसकी कही नहीं error fraud mistake को पता लगा ला थी क्या हमने यही घ्र hij करने करने पड़ती क्या हमने यही हमने चैप्टर नमबर first of चैप्टर 190 के अदरडिसक्स करता है टाइप ऑडि कितने तरह की दuwप्ती है जैसे की अगर बात कि जाए टू टाइपस की होती है first की अगर बात की जाए और गाजे जिबर हमने हैं। दूसरा आपको कैम नीजिद हुआ है। आब इसके अंदर जो फ्रड उर्गनाजेशन के बात की की जाए तो इसके अंदर आपके टीक चार पार्ट्स आते हैं थीक है उन चारों को भी one by one discuss करेंगे वैसे मैं भी बता रही हुँ ठीक है क्योंगि इसके अंदर सेच्युटरी ओधी आता है ठीक और फिर आता है प्राइवेट ओडिया ओडिट आता है गौश्मेंट ओडी आता है तेन उसके बाद हमारे पास हो गया cash audit हो गया management audit हो गया है ठीक है और एक complete audit होता है ठीक है partial audit होता है इसमें काफी सरे टाइप साते हैं internal और external audit होता है इन सब के बारे में one by discuss करेंगे ठीक है तो चलो पहुंचते हैं सबसे पहले कि audit क्या होता है कैसे क्या होता है क्या होता है कि जितनी भी examination कर रहे हैं वह बहुत ही द्यान से करना पड़ती है और special क्योंकि audit करवाने का मतलब क्या है कि आप अपनी book of accounts को इस तरीके से verification करवा रहे हो कि जो बाकी जो public है जो आपकी company के अंदर क्या कर रही है इन्वेस्ट करना चाहती है उनका विश्वाश बनाए रखने के लिए भी audit करवाई जाती है कहीं ना कहीं है ना तो इसलिए audit is a special and a critical examination of the book of account book of account की special की जाती है critical examination की जाती है examination का मतलब कि जितने भी error है जितने भी fraud है जितनी भी mistake हो रही है इन सभी को क्या किया जाना खी करना वो इसके अंदर यहां पर include किया जाएगा ठीक है समझ में आ गया चलो audit की classification की यह according to there is a organization के base according to there is a practical based organization के base पर सबसे पहले करते हैं क्योंकि exam के point of view से ना यह individual audit भी कई बहुत बार देखने को मिली क्योंकि मैंने 2021 से लेकर 2021 से लेकर 2023 के question paper जब मैंने upload किये देना तो वहां पर बहुत सारे question जो है इंडिवीज्वल पूछे गए थे कि statutory audit क्या होता है कोस्ट अटिट क्या होता है management क्या होता है internal और external के बीच में difference क्या है statutory and internal के बीच में difference क्या है यह जो चैप्टर है ना कम से कम आपका 15 से 18 नंबर का चैप्टर है यह 101 यहां से question बनता ही बनता है तो सबसे पहले जो statutory audit करते हैं जो की organization का ही पार्ट है statutory audit क्या है सबसे पहली audit है यह कहते हैं कि देखो नाम सी क्लियर है statutory का मतलब मैंने बहुत बार डिस्कुस किया है क्या होता है statutory का मतलब ऐसे audit statutory का मतलब क्या होता है जो वेधानिक जो rule regulations act rule terms conditions के according काम के जाते है उसे बहुत जाता है statutory क्योंकि इसका अगर मैं exact meaning बता हूं तो इसका मतलब है वेधानिक वेधानिक रूप से court के दवारत जो भी act पास कि गए उनके तहत जब कोई company काम करते उसको बोला जाता है statutory provisions बोल लीजिए अब यहां पर statutory audit का मतलब क्या है कि वो company इसको audit कराएगी जो special किसी act के अंदर आती है जैसे company 2013 है राइट बैंकिंग एक्ट है 1949 है ठीक है इंशुरेंस एक्ट है इसी तरह से SBI का जैसे act है 1956 यह जो भी ऐसी company जो भी ऐसे organizations जो पर्टिकुलर किसी act के अंदर आते हैं उनको statutory audit करवाना पड़ता है अब यह statutory है compulsory है rule and regulation apply के जाता है that's a reason कि हम क्या कहेंगे हम इसको compulsory audit भी कहते हैं क्या कहते हैं compulsory audit compulsory का मैं एक और ना बोलो तो क्या हो सकते हैं यहाँ पर एक और ना माजाता है आपका कहां गया आपका यहाँ पर mandatory audit mandatory audit इसको बोल सकते हैं तो चलो पढ़ते हैं पड़ापट क्या लिखा हुआ है certain organizations are the established when the specified legal enactment कुछ ही कैसी organization होती है जो की बनती है establishment होती है उनकी किसके अंडर special specific legal enactment के होने किसी particular act के अंदर their working is also governed by the provisions of the enactment उनके काम करने के तरीके भी वो क्या कर सकती है कितने area में कर सकते है कैसे करेगी वो all things are explain particular act सभी की सभी चीज़े उसके अंदर particular act में define की जाएगी तो that's a reason कि उसके काम करने का तरीका भी उसको संभालने का तरीका भी क्या कर सकती है audit कितना करवाना है कैसे करवाना है इवन auditors के right auditors के duty all things are explain in the particular act तो यहां पर देखो क्या लिका है दोस organization which are established under special act they require the audit उन्हें इस audit के जुरूत होती है जो specially किसी particular act में होते है इसे audit को क्या कहते हैं हम compulsory audit भी कहते हैं और साथ में mandatory audit भी कहते हैं is it clear चलिए जी नेक्स भी बात करते हैं qualifications हुई चैए इवन auditor की qualification है right है duty है remunation है किस matter से related वह audit करेगा all things are explained in its particular act यह सभी की सभी उस act के अंदर लिखे मिलेगा ठीक है चलिए जी आप यहां पर एक्ट दियो हैं जैसे कि एक्जांपल के तोर पर एक्जांपल के तोर पर कौन कौन सी company हो सकते joint stock company है जो की रिजिस्टर हुई है यह सभी एक्ट जो है यहां पर दो चीज़े याद करने की है काम करने का तरीका भी एक पर्टिकुलर एक्ट के अंदर डिसाइड होता है किस एक्ट के अंदर बनी है कोई भी और्गनाजेशन किसी पर्टिकुलर एक्ट में बनी उसको statutory audit करवाने पड़ते है सब्सक्राइड के दो और नाम है compulsory audit or mandatory audit समझ में आ गया चलो जी खतम ऐसे चोटे-चोटे पांच-पांच-पांच मिनट के अंसेप्ट है नेक्स आज आज ही कि प्राइवेट ऑडिट क्या होता है अब नाम से क्लियर हो रहा है प्राइवेट और अब प्राइवेट कंपनी प्राइवेट के अंदर प्राइवेट के अंदर भी हर एक कोई बी इंस्टूशन है कोई और इसके लिए कंपलसरी नहीं कि वह audit करवाई दर इस नो मेंडिट रहें ठीक है कोई प्राइवेट प्राइवेट करवाते हैं क्या है क्यों कि जो प्राइवेट ओडिट वाले हैं किसी सुसाइटे के अंदर इस्टाविश्मेंट है किसी सुसाइटे के अंदर ही है ठीक है इवन वो उनकी इंकम जब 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 होती है तो वो टेक्स भी करते हैं हाना इवन जब वो क्या हो जाती है इंसॉल्वेंट हो जाती है मंदर कि ऐसे जिनसे उन्होंने पैसा लिया हुआ है और पैसे लेने के बाद उसवा इस सिचुएशन ने है कि उनको क्या पाए रिफंड कर पाए तो अपने आपको प्राइवेट प्रोटेक्शन करने के लिए और दूसरा रिजन क्या है अपने जो शेर ओलडर होते हैं उनके सामने यह दिखाना कि आप जिस कंपनी के मेंबर हैं वो कंपनी बिलकुल सही सिच्वेशन में हैं वो कंपनी बिलकुल टॉप लावल पे हैं उसमें किसी बितरह की आज को जीतने के लिए भी हम क्या करते हैं प्राइवेट उडिट करवाते हैं समझ में आ गया चलो जी अब देखो प्राइवेट इंस्टूशन क्या लिखा हुए देखो कंसेप्ट समझो अंदर तो फिर आप अपनी कहानी अराम से लिख सकते हैं वर जब तक कंसेप्ट ही आपने किसी भी प्राइवेट को सॉल्व करने के लिए क्योंकि नॉर्मल सी बात है अब यहां पर एक एक एक्जांपल क्या हो सकते हैं कि यहां पर यह बायर है और यह क्या है आप सेलर आपने इसको समान बेच दिया बट इन्होंने अभी तक पैसे ने दिया उन्होंने क्या कि मैं दो-तीन दिन के बाद दूंगा आपने क्या कि इसको बुक ओफ अकाउंट में रिकोर्ड कर ले कि इससे पैसे लेने रहते हैं यह हमारा क्या बन गया कंपनी के पॉइंट ऑफिस यह बन गया डेटर कि जो इसको मैं सेट दिखा देंगे हैं हाना बट कुछ दिन के बाद कंपनी ने अपने एजेंट को बेजा कि जा उससे पैसे ले कि आरो मना कर दें तो क्या आपके पास वैलिड एविडेंस है कि उसन आप से हमबल रिक्वेस्स एक छुटी सी एक सलाम आलीजिये रिक्वेस्ट है आप प्लीस चैटर नमबर फर्स्ट सेकिंड जरूर देखना क्योंकि बहुत से आसे काफी सरे टॉपिक्स आसे हैं क्योंकि वह भी चैप्टर क्या है कम से कम 20 या 25 नहीं तो 20 से कम से कम आराम से वहां से नमबर आ सकते हैं आपको भी पता है कि हर एक फर्स्ट चैप्टर में से एक कॉस्टन तो हमेशा आता है और उसमें कौन सा था ऑडिटिंग इस अनसेस्टी और स्री अकाउंटिंग इस अनसेस्टी और लगजरी यह कॉस्टन आपको हर बढ़ देखने को मिलते हैं चलो यहां पर प्राइवेट ओर्गनाजेशन के अंदर जो ऑडिट करवाते हैं कैसे कैसी होगी जैसे कि इंस्टीशन इंडिवीजवल फर्म हो गया जिसे हम क्या करते हैं कि सोल ट्रेड बोलते हैं राइट और पार्टनर्शिप फर्म भी होती है ठीक है जो इंस्टों कंपनी भी होती है यह सभी और्गनाजेशन क्या करती है अपने बुक्स ओफ अकाउंट को अडिट करवाती है सेम एज इस यही बाते लिखी जाएंगी कि audit is audit of the account of a sole trader depends upon there is a personal wish उसकी खुद की विश होती है that's a reason कि हम प्राइवेट ओडिट को वोलेंट्रियल ओडिट कहते हैं the right and duty and all the matters are the decided on the basis of the contract between the sole proprietors and the auditor जितने भी rules जितने भी rights जितने भी आपके पास duties हैं तो वो सारा का सारा एक contract के अंदर प्रेंट करेंगा कि auditor आपको जो परसन आएगा न ओडिटर उसको बताएंगे कि आपका तो इतना इतना काम है आप इस इन इन को audit करेंगे आप इतना इतने अपने हमारी फर्म में access कर सकते हैं अना this is necessary for the auditor to clarify all the conditions before the commencing his work and the start his work after the receiving the order auditor तभी काम करना शुरू करें यह एक auditor के लिए beneficial point है इसके ओपर focus भी करना चीज ओडिटर को कि जब तक आपको notice ना मिल जाए जब तक आपको यह clarify ना हो जाए कि आपको कौन सा book of account को prepare करना है कौन सी book of account को check out करना है तब तक वो आउडिटिंग करना start ही ना करें ठीक है यहां पर एक एडवाईज लिगी है audit of the account of the partnership firm partnership firm भी क्या है private firm auditing का ही पार्ट है इसके दर कहते हैं कि यह भी क्या है आपकी जुरूरी वाली company इस तरीके के मतलब कि assessment of tax disputes को resolve करने के लिए इन सभी topics को आपको क्या करना पड़ेगा explain करने इन topics के ऊपर एक solution provide करने के लिए हम क्या करते है audit करवाते हैं ठीक है राइट and duty of the is mentioned in the mutual agreement between the auditor and the firm if the agreement is silent the auditor must be read the partnership firm act 1932 यह करें कि हर चीज में partner auditor को एक agreement दिया जाएगा कि आप कितना काम कर सकते हैं इस agreement में आगे हम जितने भी audit पड़ेंगे न सब में यह लिखा होगा कि उनके बीच में क्या हुआ हुआ है agreement हुआ जिसके अंदर राइट उसके duty उसकी मतलब कि कितना वह access कर सकता है book of account को कौन सी book of account को चेक करेगा यह सब all things are explained in the particular agreement okay तो यहां पर कहते हैं कि अगर partnership deed में जैसे कि partnership agreement नहीं होता था partnership deed जब क्या होती थी silent होती थी हम क्या करते थे छे point थे न हो याद करते थे plus two class में अना इसी तरह सिसमें भी अगर mutual agreement आपका silent हुआ तो हम क्या करेंगे partnership deed को follow करें 1932 के act के according is it clear audit of the other individual and the institutions other individual institutions ऐसे कि कोई भी club हो गया social welfare society हो गई है NGO हो गया यह भी अपने audit करवाती है क्योंकि आप देखो NGO ही मैंने बोला social welfare के लिए बोला अब यहां पर सबसे अब social welfare ही करने लगे तो नोर्मल सी बात है profit के ओपर क्या focus करेंगे यह यह नो अफकोर्स नो profit के ओपर तो focus करना नहीं है वैल फेर के लिए इस हो चाहे तो नॉर्मल सी बात ही इनके कितने होंगे expenses क्या होंगे जादा होंगे उन expenses को दिखाएंगे तब ही तो अगर in case इनका टेक्स बनता होगा expenses दिखाए तो टेक्स और जादा बन जाएगा तो अपने tax को कम करने के लिए अपने books of account को audit करवाते हैं हाना कि जिनके regarding अब देखो books of account में record करने का एक कारण होता कि जितनी भी donation आती है ठीक है जितनी भी charity के regarding funds आते हैं उन charities के regarding funds को भी collect के जाते हैं उनके उपर income भी जननेट होती होगी हाना मतलब कही ना कहीं आप एक fair result दिखाने के लिए एक correctness result दिखाने के लिए कहीं ना कहीं एक बढ़िया situation दिखाने के लिए हम क्या करते हैं audit करवाते हैं ठीक है for these a fair report of the institutions help in the assessment of the public trust and the honesty and the tax in the Princeton सबको represent किमा की जाते हैं कि हाँ लोगों का हमारे प Aus cents हैं ट्रस्ट है कहीं हम टेक्स भी हम उइवरे यह नहीं बहरे इन सभी के लिए अब अ जाते हैं गौर्मेंट ऑडिट के बारे में गौर्मेंट ऑडिट की बात की जाये तो गौर्मेंट ऑडिट क्या होते हैं नाम सी क्लियर हो रहे हैं गौर्मेंट ऑडिट अब गौर्मेंट ऑडिट क्या है स्पेशल किसी पर्टिकुलर डिपार्टमेंट की बारे मात कर रहे है जो की एक एक डिपार्टमेंट special बनाया जाते है और उन डिपार्टमेंट को हम क्या कहेंगे account and audit department यह आपको learn करना है बेटे जो learn करने की बात है मैं आपको बता भी नहीं बाकी चीजे समझने की वो समझ सकते है एक डिपार्टमेंट होते है अकाउंट and audit department और इस डिपार्टमेंट को कौन हायर करता है कौन मतलब इसके डिपार्टमेंट जो की इनकी जितनी भी ड्यूटी है वो ओल तिंग्स आर एक्स्पेंट बाइडप्रेजिएंट और इनको हाइर प्रेजिएंट ऑफ इंडिया करते हैं तो यहां पर तीन बात याद करनी है सबसे पहले क्या है कि सेपरेट डिपार्टमेंट की बारे में बात करता है और वह करता है और इसको कौन करता है प्रेजिएंट ऑफ इंडिया यहां पर यह भी बात करनी है ठीक है ठीक है जी जिनके ड्यूटी राइट्स जितने भी चीजे होंगी वो सारा का सारा कॉन डिसाइड करेगी आपकी पार्लियमेंट डिसाइड करेगी और या फिर किसी जिस एक्ट के अंदर ये बना है कोई भी डिपार्टमेंट वो उसका रूल्स रेगुलेशन क्लासिफाइड के जाएगा कि क्या कौन सा एक्सपेंटिचर का है अब नॉर्मल सी बात है कैपिटल नेजर के आइटम कहा आती है हमारी बैलंस शीट के अंदर आती है रिवेन्य नेजर के अंदर आती है ट्रेडिंग समान रख हैं जो भी स्टॉक में समान घग्र एक जाता है ड्मेंट के जाते तरहें जो की और चिर्थ पार्ट क्या है internal audit internal audit क्या होता है अभी तब हम क्या करें थे हैं बाहर से परसन को आपउइंट करके उसे बता रहे थे कि तुम्हारा राइट ही है तुम्हारी obligations यह है अब यहां पर नाम से क्लिएर हो रहा है internal internal का मतलब क्या करें कि आपकी यह organization है और organization के अंदर ये सारे member हैं हुआ हम मैं इसको member बना देते हैं एक सेकिंड यह आपके organization के अंदर क्या है यह member है और इन members में से किसी एक परसन को क्या कर सफिलेक्ट कर लिया आज़ा audit कर लिया auditor कर ले इसको accounts की information होती है आपके standard की information होती है कि जो अगर मैं कहूं कि accounting standard 9 कि से रिलेटीड करता है accounting standard 26 कि से रिलेटीड करता है अब बता सकते हैं अपकी ट्रीटमेंट पर्टिकुलर बताएगा तो उसको पर्टिकुलर एक तहसे बताए तो अकाउंट की प्रॉपर नॉलीज होनी चाहिए बेसिक से लेकर टॉप लेवल तक है अब यहां पर देखो क्या लिखाव है internal audit का मतलब क्याते हैं कि विदिन ऑर्गेनाजेशन इसका मतलब क्या है like the other employee अब नॉर्मल सी बात है और्गेनाजेशन के अंदर से ही कोई employee हो रहा है तो नॉर्मल सी बात है कि बाकी employee की तरह उसे क्या मिलने वाली है salary मिलने वाली है अब salary मिलने वाली है तो समक्या कहेंगे salary auditor भी कह सकते हैं क्या कहेंगे salary auditor भी कह सकते हैं यहाँ पर एक चीज यह इंव्याद रखने की है कि जितने भी errors है जितने भी fraud है उनको क्या किया जाता है उनसे बचाया जाता है ठीक है और इनको बाकी employee की तरह उसे salary डिसीब होते हर महीने यह audit करता रहेगा हर महीने की जितनी भी transitions उनको verify करता रहेगा तो that's a reason कि throughout the year examination the book of account सारे साल कितनी जितनी भी books of account है वो हर महीने regular basis पर क्या करता रहेगा उन्हें audit करता रहेगा समझ में आ गया it is a mandatory for all the listed company and the same unlisted company in the private company यह कहरे है कि जो आपकी internal audit है internal audit किसके लिए बात की जा रही है internal audit आपकी बड़ी कंपनी के लिए बात की जाएगी नॉर्मल सी बात है जिसकी transactions बहुत साथ होती है बहुत सारी होती है उनके लिए यह थोड़ा beneficial होता है हाना अगर छोटी ट्रांजेक्शिन होई तो विदिन वन येर में हम कर सकते हैं तीन से चार दिन लगेंगे बट इतनी हजारों में ट्रांजेक्शिन हो यह सब लेकर आए कि जितनी भी आपकी लार्ज कंपनियां जितनी भी आपकी लिस्टीड कंपनियां कोंसे होगी नॉर्मल सी बात है उनकी पर कैपिट इंकम टर्न ओवर नेट प्रॉफिट यह सब ज़्यादा मिलेंगे करोड़ों में बिलेंगे तो ट्रांजेक्शिन भी क्या ठीक है practical के point of view से हमारे पास काफी सारी audit है सबसे पहले audit क्या है complete audit है complete audit क्या होते हैं अब मैंने आपको बताया है कि यहां पर हर चीज को specified क्या गया है अब यहां पर कितने कितनी book of account को चेक करना है कैसे करना ही है सभी हमने दिखा ना कि auditor को पहले एक agreement के इंदर explain किया है कि complete audit है मिसकी जितनी भी book of transactions book of account में जितनी भी transaction है इवेन वो transaction आपकी परचेज से related है इवेन वो transaction आपकी sales से related है इवेन वो transaction आपकी cash से related है या फिर आपकी machinery से आपकी जा रही है या फिर liabilities related entries की बात की जा रही है वो हर एक book of account को क्या करने वाला है चेक करने वाले complete audit का मतलब यह मेंज कि every transactions every entry book total balance voucher document all things are explained चीक है और यह यह सारे यह सब चीजे लिखी हुई है जितनी भी चीजों को एक्जामीन कर सकता है such an audit is a legally compulsory in case of the company company के case में mostly public company के case में यह करवाना पड़ते है क्योंकि जो public company होती है अपने देखा था कि वो पी आर पी आर का concept पड़ा था कि prohibited है कि वो कितनी number of as a member रख सकती है अपने शेर्स को transfer नहीं कर सकती रिस्टिक्शन से लगाई हुई थी हनम और साथी साथ वो public से पैसा क्या कर सकती है उठा सकती है लगाया था यह समझाया था कि public से पैसा ही उठा रही है पब्लीक की पैसे को वो यूज कर रही है तो कही ना कहीं उसे हर book of transactions को हर transactions को उसको क्या करना पड़ेगा record करना पड़ेगा इसको कहेंगे complete order अगर मैं इसका proper meaning यहां पर बताया जाए तो कहते हैं कि all the book of account of an organization related to that is a specific period are examined in detail so no transactions or account remain unexamined यह कह रहें कि जितनी भी transactions है किसी particular transactions के regarding even particular period के regarding वो सब को detail में हम क्या करेंगे examine करेंगे कोई भी ऐसी transaction नहीं चुटेगी कोई भी ऐसी accounts नहीं चुटेगा जो कि unexamined रह जाए that's audit is known as a complete audit कहेंगे ओके ठीक है जी next अगर बात की जाए तो हमारे partial audit है partial audit की बात की जाए तो उसमें क्या होते है कि कुछ एक transactions को की बात की जा रही है मैं कहे रही हूं कि मैंने कहा कि केवल मैं तो क्या करवाना चाहती हूं sale account को ही examine कराना चाहती हूं मैं कहती हूं कि magic केवल assets के account को ही examine कराना है means कि जब किसी particular account को हम examine कराते है particular account के अंदर से हम error को check out करना चाहते है उस account audit को क्या करेंगे partial audit करेंगे वैसे ऐसा possible ही नहीं है क्योंकि normal सी बात है sale के regarding आप entry चेक कर रहे हो तो महाँ पर यह देखोगे न cash में की है या फिर credit में की है अगर credit में की है तो आपको किसका account चेक करना पड़ेगा इन केस अगर मैंने cash में की है तो cash account भी चेक करना पड़ेगा कि cash में दिया या फिर bank का balance है मिसकी यह तो थोड़ा impossible सा लग रहा है मुझे कि partial audit करना अब पॉसिबल है देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है instead of the examine all the book of particular organizations only a specific part of the book of account मिसकी सारे के सारे और गिना बुक ऑफ अकाउंट को चेक करने की बज़ा है हम क्या करते हैं केवल एक specific specific part को हम examine करते हैं और only the particular period or the examine और किसी particular period की बात की गई है सारे बुक ऑफ अकाउंट की नहीं पूरे financial year की नहीं किसी पर्टिकुलर एक-दो महिने की बात की जा रहे हैं तो यह तो आ गया समझ में complete का मतलब सारी बुक ऑफ अकाउंट का पार्ट की बात की जा रहे हैं चलिए बढ़े आगे next topic की उपर जो जिसका नाम क्या है continuous audit है continuous नाम से clear हो रहा है audit का मतलब क्या हो गया कि बुक ऑफ अकाउंट को चेक करना जुसके अंदर error fraud mistake को पता लगाना ठीक है अब continuous उसके सामने लगा दिया तो that means कि throughout the year हम क्या करते हैं बुक्स को examine करते हैं मिसकी साल पूरा साल हम इसको examine करते हैं ठीक है इंटरवल में regular interval irregular interval का मतलब क्या है कि मैंने decide कि मैं मालो मैं एक company की auditor हूँ मैंने decide कि मैं book of account को check करूंगी हर दूसरे महीने कि every second month मैं इसको क्या करूंगी check करूंगी मिसकी कि कितनी बार audit करने वाली हूं है साल के इंदर six time मैं audit करने वाल हूँ अगर मैंने मिरी इच्छा के according मैं कभी तीसरे महीने में कर लिए प्रेट महीने में कर देवाल्य है कि एक में तो तीन महीने का gap था फिर एक महीने का gap और ती आज और ऑडिट कर रहे हूं तो क्या है यह इर्रेगुलर केती है अगर मैं आर जी विलिम के कोडिंग अगर मैं इसके डैफिनिशन आपको बताऊं कि कंटिनियस ओडिट होता क्या है कि जो ऑडिट होता है वह इस वन वेहर दा ओडिटर and his staff जो auditor होता है और जो उसका staff member होती है auditor वैसे थोड़ी ना simply थोड़ी ना हो जाती है पुरे team के साथ होती है और जो उसका staff है वो क्या होता है constantly engage होती है in checking the account during the whole period or where the auditor or his staff attend or at the regular interval during the period means कि auditor और उसका staff properly constant way से engage होते है means कि engage का मतलब होता है कि उस चीज़ के अंदर involve होना एक उत्साहा के साथ enthusiasm के point of view के साथ हम उस चीज़ को मतलब पूरा उस audit को check मतलब book of account को check करने के लिए हम उसके उपर पूरा force लगा देती है उसका staff भी वो खुद भी पूरे तरह से energy में होते हैं कि error भी जितने भी हैं जितने भी mistakes हैं जितने भी fraud हैं इन सब को क्या कर सके पकड़ के ला सके और सामने represent कर सके management के करने हैं कि अगर decision के टीच करने के बाद ले रहे हैं तो नूर्मल सुए है है कि हम profit generate कर पाएंगे in future में समझ पारे हो तो continuous audit वही audit होता है जो starting 60 कहां से होता है साल के शुरू में start होता है खतम साल के end वाले दिन में होते है इसका एक और benefit है बेटे देखो साल के शुरू में शुरू हो रहा है साल के जिस दिन 31 अब 2024 आएगी एक चार 2023 से शुरू हुआ है 31 दो 2024 को खतम होगा बुक ओफ अकाउंट को रिपर्जेंट यहां पे करेंगे तो डैट मीस audit करने की देट भी यही होगी क्योंकि सारा साल हमें चीज को अडिट करते आ रहे है तो हमारी रिपोर्ट क्या मिलेगी त्यार मिलेगी तो on the स्पोर्ट हम क्या कर सकते हैं अपनी बुक ओफ अकाउंट को दिखा सकते कि देखो हमारी बिल्कुल क्लीन है अगर क्लीन डाउट कुछ था इसके अंदर एरर फ्रोड उसको हमने ठीक कर लिया ऐसे इसकी on the date हमें क्या मिल रही है हमें रिपोर्ट मिल रही है इसका बैनिफि सब्सक्राइब नौर्मल सी बात है इतने सालों की महनत करने के बाद उसे वह पद मिला है तो उसका वह फीस चार्ज करेगा तो खर्चा भी होगा थोड़ा सा टाइम कंसुमिंग भी होगा तो इसलिए यह केवल सुटेबल उनी और्गनाजेशन के लिए जिनकी और्गनाज खतम होता है वहां तक क्या है चलती रहती है विजिट ओफ ओडिटर डिपेंड अपॉन दा कन्विनेंस नसेस्टी अर्जेंसी ऑफ दा ओडिट अब हमने पढ़ा ना ओडिट हमारे दो तरह के से हो सकती है कंटिनियूस में रेगुलर इंटरवल से भी और एक एर्रेगुल सब्सक्राइब करेंगे अब मैंने कहां कि मैंने साल तक चलती है इस सब चीजे इसके इंदर एक्स्पेंट की गई है अब मैंने कहा कि मैंने साल के सुरू में शुरू किया है और खतम मैंने किया है साल के एंड में तो नौर्मल सी बात है मैंने हरेख चीज़ को बहुत डीप ली अंडेटेंड किया हुगा हर एक चीज के अंदर मैंने कुछ भी छोटी सी भी एरर है ना उस चीज को भी देखा होगा example के तोर पर मैं देख बताती हूँ अब जैसे की accounts की notebook जब check करने के लिए बोले जाए ना मैंसे तो मैं अगर एक बच्चे की बोले गई है उसे तो मैं उसको बहुत अच्छे से चेक करती हूँ क्योंकि मेरे पास पूरा टाइम होते है अगर मुझे मेरा 45 मिनट का एक lecture होता है तो मैं उसको बहुत अच्छे से चेक करती हूँ वेन मेरे पास अगर 10 कोपी आ जाए lecture वही 45 मिनट का है तो क्या मेरी इतनी accuracy होगी जितनी मेरी एक open ही होगी बिलकुल भी नहीं होगी same case आपका continuous audit में है जब आप शुरू से चीज़ों को करते आ रहे है तो normal सी बात है हर चीज़ को in depth में आपने checking किया होगा तो detail and the incentive checking possible होगी समझ में आगे जितनी भी आपकी एरर है उनके उपर आप पहले ही highlight कर देती हो कि देखो जी यहां पर आपकी mistake है आप इस point को ठीक कर लो फिट देन इसको report जब हम त्यार करेंगे हमारी बड़िया report त्यार होगी नेक्स क्या है knowledge of the working procedures knowledge of the working procedure का मतलब क्या है मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया ना कि यह जो point होते है error mistake management को बताया जाएगा management को भी पता चलेगा कि अपनी जो strength है अपनी जो weakness है वो क्या-क्या है अगर strength बढ़िया है दूसरे के strength का मतलब क्या होता है कि दूसरे में कमी है आप में वो चीज है weakness का मतलब क्या होता है कि दूसरे में वो strength है आपके अंदर वो कमी है तो यह strength weakness तभी create होती है तो audit करवाते समय इस चीज की भी knowledge हो जाती है कि आपकी strength क्या है आपकी weaknesses क्या है management उसके basis पे हम क्या करती है decision लेती है continuous audit में यह भी एक benefit है दूसरा क्या है moral effect on the employee moral effect on the employee का मतलब क्या है any discrepancies will be detect मतलब की एक तरह से एक अच्छी संगती ना होना bad society की बात की जा रही है उसके बारे में भी हम क्या कर लेते हैं detect कर लेते हैं अगर कोई member ऐसे sector से belong करता है मतलब की जो organization के लिए सही नहीं है normal सी बात है bad discrepancy का मतलब आप की organization के लिए वह अच्छा नहीं है तो आप उसके उपर focus करेंगे कौन से ऐसे information है वो क्या है बाहर दे रहा है कौन सी information है वो बाहर से अंदर लेके रहा है जो की हमारी organization के लिए है भी नहीं तो मतलब इन सभी चीजों के उपर भी क्या किया जाता है तो इसी तरह से एक company के अंदर भी होता है कि जब regular basis पर कोई ऐसा person audit करने वाला होता है ना तो जो काम करने वाले लोग होता है ना बिल्कुल अलर्ट होके काम करते हैं वह अपना जो काम है बिल्कुल perfection से देते हैं किसी भी एरल होने की किसी भी गलती होने के chances बहुत कम करके आते हैं ना नेक्स पोइंट क्या है कि अर्लियर प्रेजेंटेशन ओधा फाइनल अकाउंट को त्यार होने से पहले रिपोर्ट कर सकते हैं वह उस चीज़ को प्रिपेर करते हैं हैं जितनी भी कमियां थी उन्हों और फाइनल अकाउंट को प्रिपेर करने की रिपोर्ट होती है उनके बीच में किसी भी तरह का टाइम गैप नहीं होता है ठीक है कन्विनेंस इन दा ओडिट और अडिट करने में सुलियत भी होती है क्योंकि फाइनली जब इकतीस तीन चोबिस लगेगी तब हमें पूरा बड़ा एक ऐसा पेज लेना पड़ेगा जिसमें पूरे साल की डिटेल लिखनी होगी और पूरे साल की डिटेल तभी आप प अकाउंट इटेल इंडर रेगुलर बैसी रेगुलर बैसी सब्सक्राइब कर लेता है देख लेता है दा ओडिटर ड़स नौट है एक्स्टा लोड ओन हीज है वेन फाइनल रिपोर्ट जब फाइनल रिपोर्ट देगा तो उसके मतलब एक तरह से लिए लाविटी क्रिए नहीं होती एक तरह से बर्डन सिर्पे नहीं होता क्योंकि वह लगातार उस चीज को करते आ रहा है पूरा साल उसने महनत किया तो नौर्मल सी बात है फाइनल रिजल्ट तो बढ़िया नहीं करेगा ना यहां पे तो होगे इसकी बैनिफिट्स डिस एडवेंटिस क्या है अ यह और्गनाजेशन के मैंबर हें काम कर रहे है मालो इस ओडिटर को मैंबर से क्या पढ़ गया है काम आ इंसे क्या है अर्जिंसी है काम इनसे कुछ बीटेल लेनी है तो इन तो इन में से मालो यह परसंप. बीच में से उड़कर आके इसके पास चला गया ठीक है मैं आर्ड गया तो नोर्मल सी बात है जो continuity थी जो इनकी continuity थी वो क्या हो गई है तूट गई है हाना खर्चा पहला पोईंट तो आ गया होगा समझ में कि यह बड़े organization के लिए है कि small organization के लिए suitable नहीं पॉसिबल ही नहीं नहीं नेक्स करने की तोड़ी सी दिक्कत होती है मालो कि एक परसन आया कि एक से जिसे हमने समान खृधा तो हमारी book of account में क्या represent होगा हूँ यह यह आप hasilनर तो आपकी book of account में देत कि उसने तक पैसे नहीं दियें टीका डाबर की एंट्र आपने कर दी है आप समझ में आगया साल के आज़ तक पहुंचते पहुंचते आपको वह पता चला कि यह जो डैटर रहना मेरको पैसे नहीं देने वाला है आपने एक लाग कस्मार इसके को बीचा था वो जाते जाते केवल 25,000 रुपे दे के गया है मेरको फिर आपको पता चला कि हमने 35,000 के डैटर अपने में रिकॉर्ड कर दिया ठीक है देन साल के आखरी तक आते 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 आपको यह पता चला कि जो डैटर है जिसके हमने 35,000 रुपे लेने हैं वो नहीं देने वाला उसका खुद देवाल या घोसित हो गया है तो क्या हो गए कंपनी उसमें कहां पर बैडेट में से डैटर में से आपके पूहरे के पूरे के आजिंग क्या होता है कैसे होता है यह बहुत असान टॉपिक था उम्हेद करते ही जो टॉपिक आपको समझ में आया हुगा है ना चलिए जी नेक्स पॉइंट बढ़ते हैं हमारा प्रियोडिकल ऑडिट फॉर्थ ऑडिट है हमारे पास प्रियोडिकल ऑडिट प्रियोडिकल ऑडिट क्या कह रही है इसकी बहुत सारे नाम है, प्रियोडिकल ओडिट के जैसे की नॉर्मल सी बात है, जैसे की हम साल्ट को बोलते हैं, नमक भी बोलते हैं, NACL, साल्ट भी बोलते हैं, बट अगर मैं यह तो साइंस का रूल बता दिया मैंने, बट अगर मैं वैसे नाम लूँ कि जैसे की घर में तो उसको बोलते हैं, नाम से चिकू, बाहर बोलते हैंगे चिंटू, और कागचों में नाम हैं, उसका कुछ और परदी पुर्दित नाम लख लीजिए, तो क्या है, इसी तरह से प्रियोडिकल ओडिट के भी हमारे पास काफी सारे नाम हैं, जैसे की हमने सेचुटरी ओडि के नाम से जानते हैं, और हमारा फाइनल ओडिट के नाम से जानते हैं, अब फाइनल ओडिट, प्रियोडिकल ओडिट, एन्वल ओडिट बोला जा रहे हैं, एन्वल से समझ रहे हैं, साल की बात कर रहे हैं, फाइनल ओडिट, वो देख रहे हो, कि साल की ही बात कर रहे हैं, at the end में audit करना है हना नाम सी क्लियर हो रहा है न तो पेपर में किसी भी तरीके से आजाए आपको नहीं होने है ठीक है अब यहाँ पर इसको त्यार करते हैं और इसकी जब आइट अड में देखो लिखा हुए लिखा है फिनेशियल प्यूरेड या फिर टेडिंग पीरेड जब आपका खतम हो जाते हैं तब इसको और डिट करवाए जाता है काँ काँ देखेन कूसे पाज रहें मीश की आप पूरे साल की आप कहकरेंगे आप अध देखेन में करेंगे है अब कांटिणिउम और अजाम करते रहे हैं अब आप आप एचतर्ड में करते हैं तो नॉर्में सी बात है कैसा बिजनस होगा हमारा बिजनस छोटा सा होगा जिसके अंदर ट्रांजेक्शन्स भी कम होगी जिसके अंदर जितनी भी ट्रांजेक्शन्स होगी उसको इसली चेक आउट कर सकते हैं वाउचर डॉकुमेंट्स एंद दिर अधर रिशिप्ट अना तो ओडिटर विजिट लिजिट इस क्लाइंट ओन्ली ओंस आ यह और चेक्ट क्या करेगा अपके अपने ही क्लाइंट के ओफिस में तब पहुंचेगा जब साल का आखरी के टाइम ह होगा और अप उनकी इसका म laz discussed क्या कर देगा चैक कर देका है और किसके लिए सोटेबल आपके small business के लिए Small in size वाले business के लिए समझ में आ रहा है है concept clear हो हो रहा है another name moż Flash DC का क्या क्या हैंँ गे balance sheet audit कि अभी बैलन मेंब करते थे at the end of the accounting जिसके उपर हम लिखते थे as on याद है as on लिखने के बाद देट लिखती है मतलब क्या होता है कि इस टाइम तक की ट्रांजेक्शन इसमें रिकोर्ड की है बाद में ट्रांजेक्शन होते उसको बाद में देखेंगे अना ओडिट is initiated after the preparation of the balance sheet के त्यार होने के बाद audit शुरू होती है इनिशेटिट का मतलब क्या है शुरू होना समझ में आ रहा है यहाँ पर नीचे लिखा क्या लगा किसके लिए suitable है सबसे पहले उसके लिए suitable है जिसका business चोटा होता है जिसको short notice के दुरान आपको audit की रिपोर् को इस book of account को audit यहां पर किया रहा है नॉर्मल सी बात है इसके अंदर जोड़ा साथ time क्या लगने वाला है इसकी जो रिपोर्ट त्यार करेंगे और जो book of account की time होगा उनके बीच में क्या होगा time होगा तो यह audit उसी organization के लिए possible है उसी वही organization कराएगा जिसको इतनी जल्दी न की बात की जाए मालो आपको dividend देना है एक आपने डिवीडेंट वाले topic पड़ा अगर अभी तक नहीं पड़ा तो कोई बात नहीं आपको पदा देती हूं जो dividend होता है ना पेदिट नौर्मल्ली क्या जाता है साल के आखरी में दे द치 बठ गुजे का अईजिशन होती है साल के बीच में ही दे रेती हैं तो सब साल के बीच में डिविडेंट दिया जाता है तो उसे हम क्या इसको ठीक है फाइनल ओडिट भी कहते हैं यह वहाँ पर इंटर्म अकाउंट की जरूरत नहीं होती है नोट रिक्वाइड दा इंटर्म ओडिट का मतलब क्या होता है कि जब बीच में हम अकाउंट को ओडिट करवाते हैं अब इसमें बीच में अकाउंट को ओडिट तो करवाएने नहीं होता है जब इनके साल के बीच में हम ओडिट करवा देते हैं और इसको ओडिट करने का न स्पेशल परपस होता है किसी specific purpose के लिए करवा जाता अब यहां पे तो हमें requiring नहीं है specially यहां पे लिखा हुए line ठीक है तो आपको इनके शब्दों का पता होना चाहिए इंटर्म audit special purpose के लिए की जाते है special purpose क्या होगा इंटर्म dividend के लिए करने के लिए समझ में आ गया पका final अब देखो साल के बिल्कुल आखरी में आपको audit करना पड़ रहे है normal सी बात है जितनी भी books of account आप record कर रहे हो किसी भरोसे पर एक उपर कर रहे होगी आपको internally checking वाले system के जो भी आपका accountant उसके उपर पूरा भरोसा होगा कि जिसने जो भी account transaction record की है वो बढ़िया की होगी किसी भी तरह की error नहीं की होगी हाना तो that's a reason कि जो आपका प्रियोडिकल जो अडिट है annual audit है और final audit है वो तभी possible होता है जब आपको internal checking वालों से क्या हो जाते है पूरी तरह से satisfied होते है continuous audit में आपने merit पड़ी थी डिमेरिट पड़ी अब इसके अंदर तो क्या था साल के पूरे साल में हम throughout the year हम इसको करते थे तो वो तो उसकी जितनी भी features से हम नहीं आ लिकी थी बट जो आपका और प्रियोडिकल jak together वह कैसा साल करी में किये जाते है तो इसकी जितनी भी डिमेरिट से वो इसकी क्या बन जाएगी advantage बन जाएगी प्रियोडिकल को की इसकी जितनी भी her 8 देमिरिट बन जाएगी आपके समझ में आ गया आप देखो यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं no alteration of the figure saving of time less expenses convenience continuity of the work यहां पर इसकी यह advantage बन जाएगी वहां पर क्या था continuity नहीं है वर्क की देखो यह देखा था कि यह देखा था यह देखो मैंने अभी आपको समझाया था तोड़ी दिले पहले कि मेर को अगर एक copy check करने के लिए बोले तो मैं बहुत अच्छी से चैक करूंगे अगर मुझे 10 copy चैक करने के लिए वही time limit में तो मैं इतनी बढ़ी आसे चैक करूंगे बस आप फटपट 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 अइसे चैक करके वद्देंगे कि जितनी भी इसकी कांटिनियूस एड़ूटिंग की यहां पर उसकी दी मैंट्स बनेगे चलिए जी नेक्स टॉपिक पर पहुंच आते हैं इंटर्म ऑडिट अभी मैंने आपका बताया कि पूरे कि इसके बीच में हम रोक के अपनी संद्व में बढ़िया पॉजिशन में कैसी स्के बारे पता लगाते हैं वह पता लगाना क्यों होता है कि यह इंटर्म ऑडिट वो बीटए वह सपेशल परपस के लिए होते हैं स्पेसिफिक पर्पस के लिए होता है जब पर्पस क्या होगा नॉर्मल सी बात डिविडेंट डिकलेर करने के लिए ही डिविडेंट कौन सा इंटर्म डिविडेंट डिकलेर करने के लिए ही क्या की जाती है अम इंटर्नल इंटर्म ओडिट करवाती है समझ में आ गया book of account are the audit at the time during the course of the financial year at a certain the profit and loss or the financial standing of an enterprise यह कह रहे हैं कि आप अपनी profit and loss को देखने के लिए certain करने के लिए कि पूरे financial year में कितना होने वाला है कैसी होने वाला है इसको particular पता लग जाए और अगर बड़ी है situation में चल रही है नो बीच में यह audit करवा के financial position है ना वो बढ़िया चल रही है तो हम क्या कर दे एक सकिंड कि financial कि पॉजीशन हमारी बढ़िया चल रही है तो हम क्या करेंगे हम अपना dividend declare कर देंगे before the ending of the financial year ठीक है इसको इस audit को हम क्या कहेंगे अपनी book of account को बीच में ही financial year के checkout करवाना तो उसे हम क्या कहेंगे इंटर्म audit कहेंगे और यह audit हम कब करवाते हैं जब हमारा पास specific purpose होते है और उस specific purpose क्या है इंटर्म dividend को declare करना यह mostly बता है कौन से organization में होता है जो partnership firm में होती है आपने देखा होगा partnership वाला जब जब हमने chapter किया था तो उसमें क्या था कि एक point आ रहा था चेंज इन प्रॉफिट शेरिंग रेश्यो प्रॉफिट शेरिंग रेश्यो के इंदर क्या रहा है चेंज आ रहा है वो चेंज किस कारण से होता था या तो कोई person क्या होता था रिटायर्मेंट होती थी उसकी या फिर किसी person की क्या हो जाती थी दैथ हो जाती थी या फिर कोई person क्या होता था एड होता था मिसके कुछ ना कुछ कारण से हमारे प्रॉफिट शेरिंग रेश्यो में चेंज होता था हाना तो बीच में ही वो छोड़के जा रहे तब भी हम क्या करते थे इंटर्म ओडिट करवानी हमें पढ़ती थी यह वैरी सरकम्स्टांसिस बता रखे कि किन किन सरकम् कि अगर आपको फिनेंस की जूरत है अगर आपको पैसी की जूरत है आप अपनी फिनेंशल पॉजिशन को शौफ करके बैंक से भी क्या कर सकते हो लोन ले सकते हो अगर बैंक ने देखा कि आपकी फैनेंशल पॉजिशन बढ़िया है बहुत अच्छे से आप काम कर रहे हो बहुत बढ़िया सी आप अपनी प्रोग्रेस कर रहे हो इवन ली टाइमली पेमेंट भी करें अपने एवन क्राडिटर्स का लोन्स का तो बैंक क्या सोचेगी आपकी बढ़िया फैनेशल पोजिशन है तो हम भी क्या करेंगे आपको लोन दे देंगे अना तो डिसीजन अबाउट था अपनी और्गैशन को फैलाना बढ़ाना है एनलार्जमेंट का मतलब क्या होता है अगर आप पहले आप क्या कर रहे थे केवल एक समान को अपनी दुकान में बेच रहे थे एक्जाम्पल छोटा सा ले रही हूं जैसे कि मैं पहले केवल आएगा तो मैंने क्लोथ के साथ मैंने क्या कर दिया स्यूज का भी रख लिए साथ में टाइब भी होती है उनको भी सेल करने के लिए मैंने शुरू कर दिया तो इसके लिए भी मुझे क्या करना पड़ेगा में बीच में ही स्टेटमेंट करने पड़ेगी कि क्या भी तक मै मुझे इसमें करना पड़ेगा तो स्टें धा इंटर्म डिविएं़ में प्रपॉस तो आपका इंटर्म डिविएंट और पार्टनर्सिप की बात की जाती। में चीक है अब आजाते हैं हमारे पास difference की बात कि continuous audit and there is a interim audit के बीच में difference क्या है continuous audit क्या है मैं ये difference करवाऊंगी देन उसके बाद जितने भी difference होगे आपको असानी सा समझ मैंगी क्योंकि जो अभी तक बाते हम करते आये हैं वही बाते जल्दी सरीडों को रों क्या continuous analytics क्या था कि अब को डिवर ये von here to be ready नहीं होते हैं चलो जी hoor coc जो continuous audit होती है वो regular भी हो सकती है और जो irregular भी हो सकती है बताया था यह point मैंने आपको same as it is but interim audit की बात की जाए वो कब conduct की जाती है from a part of the accounting year with a some interim purpose कोई purpose होता है मालो छटे महीने में आ सकता है purpose या सात्वी महीने में आ सकता है मिसकी इसमें कोई particular जो period है decide नहीं होता है mostly क्या होता है कि हम साल के छटे महीने के अंदर हम interim audit करवाते हैं अब यहां पर continuous audit में सबसे पहली feature क्या थी हम लगातार साल के हम audit कर रहे हैं throughout the year throughout the year हम audit करते जा रहे हैं तो normal सी बात है detail and intensive वेसे checking करेंगे बट यहां पर detail and incentive वेसे कोई checking नहीं होती साल के छटे महीने में करने हैं और में से बात है कुछ एक ऐसी entry रहे जाएगी जो चेक करनी रहे जाएगे ना next कहते हैं कि final account final account कब prepare के जाते इसका तो final account कब prepare के जाएगा साल के end में है मट इसका बीच में prepare के दिया financial position बताई यह तो final account तो तो त्यार किया होगा ना financial account कैसे त्यार करेंगे sorry final account कब त्यार होगा जब हमारे पास हम अपनी final book of account को यह दिखा रहे कि इतना तो मेरे पास loss है इतना मेरे पास profit है यहां फिर मैं दिखाओं कि मेरा net profit इतना है net loss मेरे पास इतना है कि इंटर्म अडिट में मुझे बीच में पता लग जाता जिसके बेस में क्या करती थी डिविडेंट करती थी तो तो यहां पर फाइनल account continuous audit के अंदर हमारा at the end में होता है book of account को चेक करते करते नहीं होता बट इंटर्म audit के अंदर आसा पॉसिबल है next अज आज यह कि trial balance क्या होते है कहां गया trial balance trial balance no need to be the prepare the except at the end of the financial year accounting year yes accounting year की बात में जाली trial balance required to prepare the when the interim audit is to be done देखो trial balance में क्या के information होती है थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूंगी क्योंकि यह जो topic है न बहुत basic सा है और मुझे पता है बोस्टों बचों को यह पता भी नहीं होगा trial balance में सभी तरह के nature के item होगी जिसके अंदर direct खर्चे के भी होगी direct income भी होगी indirect खर्चा भी होगा indirect income भी होगी fixed nature की भी item होगी even हमारे पास assets भी उसके अंदर given होती है और हमारे पास liability होती है innoc refuse के अब हीते की trial balance कि हमें जुरुरत नहीं होती है जुरुरत किसको होती है trial balance कि जिसको book of account को क्या करलना पड़ता है । प्रिपेर करना पड़ते ज Colombiapolitik को financial statement जिसको त्यार करनी पड़ती है फानेशल स्टेटमेंट जिसको त्यार करनी पड़ती है फानेशल स्टेटमेंट में किसको लेते हैं एक तो हमारी इंकम स्टेटमेंट होती है एक हमारे पास क्या होती है फानेशल पोजिशन को चेकाउट को करनी के लिए होते हैं फानेशल स्टेटमेंट में इंकम स्टेटमे लिटी की बात कि जाएगी ट्रेडिंग में कौन सी एंट्री आएगी सारे के सारे डिरेक्ट खर्चे और इंकम की बात कि जा रहीगी प्रॉफिट अलोस अकांट में कैसी आएगे इंडिरेक्ट में अब यह पूरा फानेशल स्टेटमेंट ही नजर आ रहा है तो नौर्मल से वेरिफिकेशन जो आपकी एसेट होती है लिएबिलिटी होती है जितनी पी ट्रांजेक्शन आपने की हुए वह कब होगी एट दा एंड ओफ दा अकांटिंग यह बट यहां पर वेरिफिकेशन आपकी जब जिस टाइम हम इंटर्म ओडिट कर रहे हैं उस टाइम हमारे पा करते हैं क्या होते हैं when an institutions or the enterprises appoint auditor to check the cash transactions for a particular period बस इतना सही है इतना ही है सच में इतना ही है क्या कह रहा है अब देखो नाम से clear हो रहा होगा कि cash audit मेरी आसी क्यों चुटी क्योंकि मैं एक्स्प्रेंड कर चुकी हूं मैं सोच रही हूं कि इसको explain ना करो बट फिर यह कहेंगे कमेंट में हम आपने topic छोड़ दिया है ना येस एक बात हो र है इनके अंदर को अगर कोई सी भी तरह की दिक्कत आ रही है आप कमेंट कीजिए वर्ट सब्सक्राइब आपके पास सब्सक्राइब लेबल है आप उनसे का यूज़ करके आप उसे अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं ठीक है मैं पूरी कोशिच करूंगी कि आपके डाउट कि मैं एक-एक बच्चे का रिप्लाइब तनी सारे कमेंट halls जाते हैं मैं सब्सक्राइब करने में थोड़ा समर्थ होजाती हैं तो इस अईरडिवेशन वतृत क्यूंकि आपको पढ़ाना जो है ना तो चलो किया है की बात कि जाये cryptocurrency का है तो क्यos cash transactions के बारे में और वो भी particular period के दोरान ठीक है particular period हमें decide के जाएगा कि आपको केवल October की transactions record करनी है आपको केवल November की transactions record करनी है that means एक particular period decide कर दे जाता है कि आपको यहां से यहां तक ही audit करना है ठीक है और वो भी किसकी transactions cash की transactions means कि यहां पर एक तरह से लिमेटेशन्स बांड कर दे गई है आप मैंने आपको यह पढ़ाया था एग सकई के एक हमने कंप्लीट ओडिक किया था और एक हमने किया था पार्शल ओडिट कहिं न कहीं है पार्शल ओडिट का ही पार्ट है कि यह जो आउर्डिट है हम किसी पर्टिकुलर सेक्टर के तो नॉर्मल सी बात है वो रिपोर्ट भी इतनी अच्छे से त्यार नहीं करेगा इन्स नॉर्मल साथ कोस्ट ऑडिट की बात कि जाते हैं अब नाम से यह भी क्लिएर हो रहा है मैम येस आफ कोस जो और किस से लेट करता है कोस्ट इंग से अब मैंने जब कोस्ट अकांटिंग कीषिंक Umeem कि यह वह बेसिक चैप्टर के थे इसके अदर मैं ने डिश्कस किया था कि जो कोस्ट कि किसी प्रॉडक्ण को बनाते हैं उसके वह पर कोस्ट को इनकर्ड होती नहीं होती मैंने सोचा था कि ए justap आपको दिखाई दे रहा है यह पैन मैंने सोचाता है जो पैन है मैं दस रुपे में बनाऊंगे ठीक है बट यह बना बारा में तो इस चीजों को भी मैनेज करना कैसे क्या चीज आने चाहिए इन सब की ओडिट की जाते कि जो आपने सोचा था जीतना आपने सब्सक्राइब करें के सब्सक्राइब करते हैं मार्केट में बिखने के लायकन हो जाताता है यह नहीं कोस्टइस कोस्ट करते हैं अ मेरे पास क्या आएगा मेरे पास आएगा EBIT इतना क्यों भाग रहा है बढ़ाने दे बच्छों को मुझे तो यहां पर इसके बारे में इसके बारे में कोस्ट के बारे में कोस्ट की रिगार्डिंग बात हो रही है तो इनकी ऑडिट भी क्या कि जाती है कोस्ट ऑडिट के बार अघस ईंट्व नाशना नजारा है था सहत्त बन गया talks था वाला कितने बड़िया management करने कितना बड़िया प्रोड़क्शन करने वाला है था यह सब manufacturing process and the cost of the till the end the product is ready to the marketed जब तक मार्किट में जाने के लिए समान प्रोपरली त्यार नहीं हो जाता ना तब तक की जो accounting होती है उसमें त्यार की जाती है अब यहां पर देखो मैंने भी बता है कि यहां मेंटफेक्ट्रिंग से रोम इटियल से लेके मार्केट तक जाने को Цело ஆ करा चालन तक इनी ठ्रामट है यहां तक के जितनी भी कोस्त आयों harvest को पता देखे या कि manufacturing process हो गयी है manufacturing होगी है processing होगी है mining companies के लिए इस cost auditors को appoint करना जरूरी होते हैं चलिए जी next point अजाते है management accounting का management audit मिलेगा यहां भी management audit का management audit कि से relate कर रहे हैं क्या मुझे बता सकते हैं जिसके अंदर हम क्या करते हैं एक सेकींड एक सेकी जिसके अंदर हम वे पांच step करते थे थे ना planning organizing staffing directing and controlling इनकी भी audit की जाती बेटे जब managerial functions की जब audit की जाती है कि जो हमने सोचा था क्या हमने एक्जेक्ट किया है या नहीं किया है यहां पर आपकी यह देखी जाते हैं कि आपकी इन दोनों को चेक आउट के जाते हैं ठीक है इफेक्टिवनेस और efficiency को चेक आउट के जाता है कि जितना हमने जिस हिसाब से हमने सोचा था क्या उसी हिसाब से काम हो रहा है नहीं हो रहा है ठीक है यहां पर देखो क्या लिका हुआ एक्जामिनेशन ओफ दा इशू कनेक्टिड विद दरीज़े मैनेजमेंट ओफ दे एंटरप्राइज यह क्यों से ओडिट से रिलेट करता है मैनेजमेंट से रिलेट करता है जिसके अंदर हम efficiency audit और प्रोप्राइटरी ओडिट को हम क्या करते हैं यूज करते हैं इसकी कहीं ने कहीं इन दोनों का एक मैत्यपूरण रोल होते हैं इंप्रूमेंट इन अफिसेंसी अंद ऑप्टिमम यूटिलाजेशन और रिसोर्स और टूल फॉर इट सक्सेस यह कहते हैं कि किसी भी और्गनाजेशन के सक्सेस होने के जो चांसी होते हैं वह टोटली डिपेंड करता फिसकी मैनेजमेंट की सकेwegen करें अगर उसकी मैनेजमेंट अच्छी है उसे लोगों से काम लेना आता है तो बढ़ीं मैनेजमेंट auditor is evaluate करेगा कि जितनी भी आपने performance की है वो पर्टिकुलर फोर्म में किया है या नहीं की हाना management auditor is evaluate the overall performance and give a report whether or not the pre-determined target have been achieved यह कहेगा कि जो आपने target achieve किये थे क्या आपने उन्होंने वो receive हुए है या नहीं हुए पारे कि जो आपने target set के थे क्या उनको आप अचीव कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो management audit is a a second management audit is a voluntary management audit क्या है voluntary and it over and the above the statutory audit यह statutory audit के नाम से जाने के जाएंगे क्यों क्योंकि यह हर एक organization को इवेन वो company private हो कि इवेन वो company कंपनी पॉब्ली को प्राइवेट हो या फिर आपकी बात की जाए पार्टनर्शिप की बात की जा रही है या फिर आप किसी भी other company की बात की जा रही है जो कि statutory audit के मारे हमने पढ़ा था कि जो particular किसी act के अंदर आती है और act के अंदर कोई भी company आ रही है उसे हर इवेन वोचे पार्टनर्शिप है company है joint stock है कोई भी है bank है कोई भी sector है उसे management की जूर्थ होती है management में main focus कि इसके उपर के जाता है कि जो उसके काम करने की प्रोसेस है planning organizing staffing directing यह सभी अच्छे तरीके से आप कर पारे और ने कर पारे जो आपने objective set किये थे वह आप उसको पकड़ पारे हो या नहीं पकड़ पारे हो जो आपने standard set किये थे तो कहीं ना कहीं यहां पर जो आपकी strength है जो आपकी weakness है उसको check out करेंगे समझ में आ गया अब यहां पर ना काफी सारे difference दिये हुए है continuous audit के बारे में internal audit के बारे में यह सारे difference same as it is आपको जो भी point समझाए ना वही मिलेंगे आपको ठीक है तो आप इनको read कर सकते हैं जो highlighted point थे मैंने already कर दी है ठीक है external audit internal audit मैं भी आई यह तो मैं आपको करवाओंगे भी ठीक है एक second यह वाला important है देखो मैंने पहली लगा रखा है कि यह जो point है यह important है कि internal audit and the statutory audit समझ में आ गया आप इन सब को कर सकते हैं then अब next point आ जाते है हमारे पास internal audit and there is a external audit internal audit कौन कौन से हैं और आपके external audit कौन कौन से हैं इनके बारे में discuss करेंगे चलिए सबको नजर आ रहा है internal audit आप यह जो notes है आप इन notes को access भी कर सकते हैं ठीक है आपको notes को access करने के लिए description box में वर्टक नमबर अविलेबल है और email ID भी अविलेबल है आपको पर PDF आपको रुपीज 9 रुपे चार्ज है अब की बार ठीक है क्योंकि अब की बार कुछ एक ऐसे content आपको प्रवाइड के जा रहे हैं जो कहीं ना कहीं आप आगे master's degree कर रहे हैं नेट के लिए टारगेट कर रहे हैं उनके लिए भी आपके लिए beneficial है तो हमने थोड़ा चार्ज चुटी सी अमाउंट रखी है जो कि आप most of students उसको afford कर सकते हैं तो इस नाइन चलिए यहां पर देखो internal audit की बाले में बात कर रहे हैं अब internal audit हमने थोड़ा सा discuss किया था right थोड़ा सा discuss किया था यहां पर कहां गया organization वाले topic के अंदर internal audit same as it is थोड़ा सा है बट इसके अंदर आप हम इसके features भी पढ़ेंगे इसकी limitations भी पढ़ेंगे इनके हम merit demerits भी बढ़ेंगे ठीक है एक second आपको दिखाई दे रहा है proper ओके चलिए इंटरनल ओडिट एक ऐसा ओडिट होता है जो एक्जामिन करता है book of account को throughout the year ensure the accounting principle and there is a following and the actions are done according to the result of the accountancy internal audit का मतलब वो audit होता है जो within organization के जाता है और यह checkout के जाता है कि जो आपकी book of account है ना क्या वो particular जो भी आपके पास rule बनाए गए थे जो भी आपके पास regulations बनाए गई थी उन regulations के according काम किया जा रहा है book of account को त्यार किया जा रहा है या नहीं उनको check out किया जाएगा अगर किया जा रहा है तो good otherwise उनकी हम report त्यार करेंगे ठीक है objective क्या होता है internal audit का यहाँ पे इसके objective है आप इनके points भी बना सकते हैं ठीक है मैं आपको बता देती हूं सबसे पहला normal जो audit का भी important objective क्या होता था audit का भी कि आपको examine करनी थी book of account को है ना यह देखो मैं आपको इसको highlight भी कर देती हूं इसको examine the book of account book of account क्या किया जाता है examine कि जाता है by the employee responsible for the managing the account जो उस book of account को त्यार कर रहे ना वो क्या करेगा उस चीज़ को particular way में auditor के जब वो audit person उसे चेक करेगा तो उसे यह देखेगा कि जो भी employee ने त्यार किया है वो ठीक है या नहीं है ठीक है उस book of account को त्यार करेगा जो कि त्यार की गई है employee के दवारा next क्या है detect error and fraud on the account accounts के अंदर जितनी भी error fraud है उनको क्या किया जाएगा check out क्या जाएगा complete second objective क्या है compliance with the acceptance principle and the procedure यह देखा जाएगा कि हमारे पास identify and the address shortcoming जितनी भी आपके पास जो shortcoming है उनके बारे में क्या पता पता लगाया जाता है कि कितने क्या चीज हमारे पास कमी नजर आ रही है क्या चीज हमारे पास क्या है जो कि हमारे पास कहने का मतलब मैं अगर वह बताओं कि कि तहां का हमारे organization की कमी नजर आ रही है उसके उपर focus के जा रहे है next क्या है ensure the smooth functioning of the enterprises enterprise जो अपका business है उसकी functioning proper हो रही है नहीं हो रही है mentor the employee performance performance जितनी भी है employees की उसको check out के जा रहे है next अगर बात की जाए तो यहां पर make a suggestions for a improvement in the organization structure organization structure में उनकी improvement के उपर भी focus के जा रहा है समझ पा रहे हो तो यहां पर सबसे पहला क्या हो गया examine the book of account detection करना और आपकी frauds को ठीक है फिर यह check out करना कि जितने भी बिजनस अच्छे से चल रहा है नहीं चल रहा है अगर चल रहा है तो उसे किस तरीके से और अगहे improve किया जा सकते हैं उन सभी के बारे में आप क्या कि जा सकता है बताया जा सकते हैं इतना समझ में आ गया होगा चलिए जी नेक्स पॉइंट पर आगता है कि importance of the internal audit internal audit की importance क्या है इंपोर्टेंस क्या है इंटरनल ऑडिट आप देखो internal है तो organization के within जो employee है ना उसकी बात की जा रही थी से अले परसन था यह बात की थी हमने कि यह सैले परसन है तो विदिन नॉर्मल सी बात है यह continuous level पर हो रही है और यहां पर यह help करता है management की problem को short out करने में पिन पॉइंट शोटकमिंग को निकालने में इंप्रूविंग अकाउंटिंग प्रैक्टिस प्रैक्टिस जीतनी मतलब कि जीतनी भी अगर मैं कहूं कि आपकी book of account त्यार की जा रही है ना उसके अंदर किस तरीके से और बढ़िया तरीके से नतीजे ला सकते हैं उनके अंदर काम करता है यह प्रिवेंट दा लोसीज लोसीज से होने से बचाता है मिसकी आप इसको खतम तो नहीं कर सकते लोस को बड़ थोड़ा सा कम जरूर कर सकते विद्धा हैल्प ओव दा ओडिटिंग क्यों कि अगर मैं कहूं कि आपकी गशार्ट साइड करनी थी ऑंद अगर बात की जाए तो ओडिटर की क्वालिफिकेशन क्या होती है वैसे कोई प्रॉपरली डिफाइन तो नहीं किए कि फाइनल जो ऑडिटर की कोई प्रोपर्ली कोई डिफाइन नहीं है एक सगेंड ऐसे पर भी यह कहा जाता है कि जो अडिटर होना चीए वह क्या होना चीए वो अपने organization के अंदर इतना अपनी skill के अंदर इतना efficient होना चाहिए कि किसी particular organization के अंदर उसके management के अंदर decision लेने में तोड़ा सा आपको मदद करें ठीक है यहां पर क्या कह रहा है the qualification of the audit or internal audit depends upon the internally scenario of the interpretation and the decision of the management management के decision के उपर depend करता है क्यों क्योंकि management में decision लिए जाएंगे वो उनी को पता होंगे कितने high level के decision लिए जा रहे हैं कितने low level के decision लिए जा रहे हैं उनके base पर हम क्या करेंगे हम auditor की qualification decide करेंगे mostly क्या होता है कि यह माना जाता है कि जो auditor को as a chartered accountant की तरह उससे proper knowledge होनी चाहिए अकाउंट्स की proper knowledge होनी चाहिए बुक किस तरीके से कोई proper rule कि अपलाई हो रहा है कौन से आइटम ऐसी है जो revenue nature की है कौन से ऐसी आइटम है जो capital nature की है उनको प्रोपरली क्या कर पाए identify कर पाए ठीक है कि नेक्स जाता है advantage of the internal audit कि अब जो mostly जो continuous audit की आपको कि फीचर सी कही ना कहीं से थोड़ा सा मैच करेगी बट internal audit में और ज्यादा आपको benefited है reason क्या है defining the policy and the procedure policy और procedure को define कर सकते है क्यों internal audit क्या हमें help करता है ensure करता है जितनी भी policy है जितनी भी procedure है organization के अंदर वो कहीं ना कहीं discrepancies जितनी भी होती है उसके उपर attention आते मिसकी जितनी भी जो बुरी संगती है अर्गिनाजिशन की members की उसके बारे में भी पता लगाता है अगर नॉर्मल सी बात है management कहते हैं ना success तभी माना जाता है कि success किसके उपर depend है management के उपर management क्या जब तक अपने employee को पैचाने की नहीं employee के काम करने के तरीके को नहीं पैचाने की क्या वो success हो सकती है तो internal auditor के थुरू हम क्या कर पा रहे हैं इन इस तरह के person को भी डूंड पाएंगे policy में कुछ कमी है उनको भी डूंड पाएंगे जितना भी procedure में मालो की कोई काम चार प्रोसेस में होते हैं इन मेंबरों ने केवल दो ही प्रोतीन प्रोसेस में काम कर दिया तीसरा फॉर्थ प्रोसेस अपलाई ही नहीं कि तो कहीं ना कहीं audit के अंदर हमें पता लगा सकते हैं चलो जी planning and control कर सकते हैं यह तो बहुत important function है नॉर्मल सी बात है controlling का point पता है आपको प्लस्टू class में पढ़ते थे controlling के अंदर मतलब क्या होते हैं कि जब आप standard के साथ अपने actual को compare करते हैं और जो बीच में gap आता है जो बीच में deviations आती है अगर वो deviations tolerance limit के अंदर अंदर है तो कहीं ना कहीं हम survive कर जाएंगे अगर tolerance limit से जादा हो गया तो कहीं ना कहीं survive नहीं कर पाएंगे तो वह अपने profit को भी effect करेगी तो यहां पर क्या करें कि internal audit in a planning business activity planning business activity का भी एक बढ़िया पार्ट है क्यों क्योंकि यह करते है defining the profit oriented procedure and the assisting in the overall business control overall business control के बारे में भी हमें यह बताता है ठीक है reducing the iron and fraud this is a basic objective है preventing the capital erosion capital erosion जैसे की rusting of iron वाला concept पढ़ते हैं कि लोहे को जंग लगने से बजाना इस जरे से capital को खराब होने से बचाया जा सकता है हाना capital कहां invest करनी चाहिए कैसी invest करनी चाहिए सभी topic आपर बताते हैं improving the internal control internal control को भी हम क्या कर सकते हैं improve कर सकते हैं basic basic point यह तो इसको मैं कहूंगी बार बार समझाएंगे तो normal सी बात है से माझाएगा standardizing the employee functions employee का किसका कितना काम है क्यासे कौन perform करेंगा all things are explained in the auditing और सब कुछ बता देगा auditor कि इसने इतना काम ने जब यह कहते हैं कि जब एक process के उपर काम होता है कि यह जब तक काम नहीं करेंगा तो next person a भी नहीं करेंगा एक काम नहीं करेंगा तो बी भी नहीं कि परफोर्मेंस में भी क्या हो जाएगी efficiency increase हो जाएगी इंटर्नल ओडिट की क्या क्या disadvantage है अन्हापी एंप्लोई अन्हापी एंप्लोई की बारे में अगर बात की जाए तो क्या है इंटर्नल ओडिटर्स आर्दा अन्हापी और डिससेटिस्फाइब विद और ऑर्गिना सब्सक्राइब भालिट सब्सक्राइब 10 गया टांटिक्ट की जाएगा की कैसी है युए इंटर्नल ओडिटर्स होते वह किस वैसे जैलरी में ओता है थे पर इसक्लाइब िंप्लोई Uh के लिए suitable है बड़ छोटी के लिए suitable नहीं है यह अफोर्ड नहीं कर पाए इस चीज़ को पोटेंशिल को लिजन की बात की जाए पोटेंशिल को लिजन की बात की जाए तो इसमें क्या जाएगा इस इस पॉसिबल दा इंटरनल ऑडिटर्स में जाए जाए चल रहा है है एक सेकिन एक सेकिन एक सेकिन एक सेकिन जाए पोटेंशिल का लिजन का मतलब क्या था कि जैसे कि इंटरनल एस सेलरीड परसन एमपलोई है एक सब्सक्राइब इसके अंदर दस व्यक्ति काम करते हैं दसों में से कोई एक व्यक्ति आपने इंटरनल ऑडिट के लिए बुला लिए जिसको अकाउंट की पूरी नौलीज है तो कहीं ना कहीं यह मालो जो चार्टेड जो बुक अकाउंट को त्यार करता है यह वाला परसन अब इसके साथ इसकी खुब बनती है तो क्या इसकी यह बताएगा कहीं ना कहीं यह इंटरनल ऑडिट का डिसडवेंटेज है कि जो एक दूसरे को जानते हैं एक दूसरे को पहचानते हैं जिसके कारण फानेशल पॉजिशन बढ़िया रिपर्जेंट करना करना वह आपशन होगा ना औट अदियर में कमटश देंगे मैं समझ में अगर कंक्लूजन रो करूं तो इंटरनल ऑडिट कई ना कई आप अप डिटेई में हेल्प लेते हैं इनके लिए तो बेनिफेटेड है बट यह केवल सुटेबल केवल लार्ज ओर्गिनाजेशन के लिए नेगिटिव पॉइंट इसके अपने आप में एक कही ना कही एक रिलेशन्शिप बन जाता है जिसके कारण आप कही ना कही उस परसन की कम्यानी बतात अब यहीं आ जाते हैं ओडिट वह उता है जिसके अंडर जो ऑडिटर होता है वो क्या होता है इंडिपैडेडनेट और चाठगे अकॉंटन्ट या फिर सेटीफाइद ऑडिटर हो जीजिए जो लाइन यह लाइन कहीं ना कहीं बदेमर्स नर्जर आ रही है आपको इंटरन और्डिट की नजरारी ये डीमरिट है क्योंकि इंटर्नल ओडिट में इंडिपैंडनेंट नहीं होता और्गनाजिशन का मेंबर ही होता है इसमें सेलरीड मिलती है ये क्या करता है अपने खुद की फीस चार्ज करता है जैसे भी फीस बनती है इसमें किसी बी तरह का पर्सनल रिलेशन्सिप नहीं होता कही ना कहीं इंटर्नल ही है तो पर्सनल रिलेशन्स भी होने गा ही होएगा चलो जी अब्जेक्टिव क्या है अब्जेक्टिव क्या है इसका अब्जेक्टिव यहां पर इसका है कि reviewing the accuracy and the reliability of the organization financial statement की देखना कि जो आपकी फांएशल स्टेटमेंट के बारे में अगर बात करें तो यह सी होती है एक तो मुर्णे पास Income स्टेटमेंट रोती एं और एंसे अगा में पास Financial n be position होती है对 반 hayon Statement बार पोर गया है अब ही मैंने अपको बतायाइ था यहां पर difference में बताय था कहां गया difference अच्छाय यह बहुत ऊपर गया हुए आँ जहां पर समझाय था financial statement के दो component है internal statement and there is a financial financial position में internal income statement में क्या त्यार करते हैं internally income statement में क्या त्यार करते हैं हम अपने trading accounting account and the profit and loss account इसमें क्या करते हैं इनकी accuracy इनको हम review करते हैं कि यह दोनों accurate है reliable है या नहीं है ठीक है नेक्स अगर बात की जाए तो क्या है compliance with applicable law regulations and there is accounting standard यह देखा जाता है कि जो भी जितने भी books of account है उनको proper way से proper rule regulation के हिसाब से माना जा रहा है या नहीं माना जा रहा है compliance का मतलब होता है अनु कि पालन करना किसका करेगा लोगा करेगा rule regulation का करेगा जो की particular form में दिखाया गए आपको next क्या है identify any material miss statement and the fraud जितने भी मिस statement और fraud हुए हुए है उनके बारे में हम क्या लगाते है पता लगाते है identify करते हैं कि समझ में आ गया चलो जी advantage यही जो मैं अभी मैंने आपको बताया है कि जो advantage क्या है इसके कि यह independent होता है ठीक है independent that means external auditors होते हैं वो independent होते हैं उनके साथ कुई सी भी तरह का personal relationship नहीं होता वो chartered accounted होते हैं CA का कोर्स क्या होता है उनको accounts की perfect knowledge होते है specialized knowledge वाले person होते हैं next की बात कि जाए तो accountability आप जो इनको काम दिया जा रहे हैं कि जितना भी उनको क्या दिया जा रहा है वर्क दिया जा रहा है उसके प्रतिवों क्या होते है responsible होते हैं आपने एक concept पढ़ा होगा अठ्योर्टी कि अठ्योर्टी कि रिस्पॉंसिब्लिटी कि और आपका है accountability कि हाना तो यह concept वहीं अगर आप किसी को काम दे रहे हो अठ्योर्टी दे रहे हो अकाउंट को चेक करने की तो यह कहीं ना कहीं आपकी responsibility रिस्पॉंसिब्लिटी अठ्योर्टी दोनों एक साथ मुव करती है अगर आपको accountability चाहिए तो कहीं ना कहीं आपको उसको importance देती है कहीं ना कहीं आप ही आ जाते हैं कि जो भी पर्सन जो आपकी company के regarding क्या हो interested हो इंट्रस्टीड हो, उन पर्सन को क्या कहते हैं Stakerolder, even उसमें कुछ भी आ सकते हैं, landers भी आ सकते हैं, जो आपको पैसे देते हैं या shareholders आ सकते हैं, investors आ सकते हैं, government आ सकते हैं, piping sector आ सकते हैं, कुछ भी आ सकते हैं उनके लिए भी क्या है यह कहीं ना कहीं positive point उनके लिए भी confidence create करता है कि इनकी इस company की book of account क्या है बिल्कुल true है समझ में आ गया आज हमने कौन-कौन से topics इन सभी topics के बारे में discuss कर लिया है एक topic तो हमारे पास क्या था कि हमने organization और गनाजेशन ऑडिट के बारे में पड़ा जिसके अंदर हमने चार पॉइंट को discuss किया है फर्स पॉइंट क्या था कि हमारा statutory limited statutory audit था statutory audit था ठीक है एक हमारा था क्या था प्राइवेट प्राइवेट और अडिट था एक हमारे पास government audit था एक हमारे पास internal audit थे ठीक है प्रैक्टिकल के पॉइंट आप में से अगर बात की जाए प्रैक्टिकल हमने कौन कौन से पॉइंट याद किये हैं सबसे पहले complete audit हमने discuss किया हमने partial audit को discuss किया थर्ड हमने क्या डिसक्स किया continuous audit को हमने discuss किया फॉर्थ हमने किसको discuss किया cost audit को discuss किया फिफ्ट हमने management audit को discuss किया शिक्ष हमने किसको discuss किया cash audit को discuss किया seventh हम ने किसको discuss किया? Interm audit को discuss किया. Right? Than eighth हमने internal audit को discuss किया. Ninth हमने complete external audit को discuss किया. इनके merit, demerit, suitability पढ़ी. इनके भी demerit, merit-demerit करी. और साथ-ही साथ हमने इनके difference भी पढ़ी. ये देखो हमने इतने मतलब कि पूरी एक वीडियो के अंदर ये सारा का सारा कंटेंट बढ़ लिया विद नॉट्स में आपको प्रवाइट करें तो कहीं न कहीं ये जो वीडियो है आपके next chapter को clear करने के लिए even previous chapter की knowledge लेने के लिए ये वीडियो बहुत ज्यादा important यहां से 15-20 नंबर तो अराम से आएंगे याएंगे 101 परसेंट शूर है तो that's a reason कि इस वीडियो को complete देखिए skip मत कीजिए ठीक है और अगर आपको ये notes तो आप हमें वर्सक नंबर से contact कर सकते टीम आपको जल्दी response करेगी और आपको पर PDF आपको 9 रूपीज पे करने पड़ेंगे ठीक है क्योंकि अब की बार content है उन्हें आप provide किया गया है और बहुत ही छोटी सी amount टकी गई है और साथ में आप comment भी जरूर कीजिए comment में even आपका positive है negative response आ रहा है response जरूर दीजिए क्योंकि कहीना कहीं response देने से हमें भी motivation मिलता है positive है तो कहीना कहीं motivation मिलेगा अगर negative है तो हम उसके अंदर क्या करेंगे वही बाते हैं जैसे हमने अभी audit में बढ़ा कि इंप्रूव किया जाएगा अना तो उमीद करते हैं जो आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी और content भी अच्छा लगा होगा मिलते हैं next video के इंदर जिसके अंदर audit programming को discuss करेंगे ठीक है audit programming होती क्या है कैसे हम इसको करते हैं क्या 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 इसके अंदर activities verification voucher की वह कैसे help करते हैं यह सभी topic उसके इंदर discuss करेंगे ठीक है thank you for watching this video have a nice day and all the very best exam बहुत अच्छे होंगे आप लोगों की ठीक है